अपने धर्म पर आस्था रखना, उस पर गौरव करना सांप्रदायिक कैसे हो सकता है, मुझे बताएं सुधीर। अगर जय श्री राम का नारा लगाना सांप्रदायिक है तो फिर मेरे नाम के पीछे मेरी गोत्र लगाना भी सांप्रदायिक हो गया। मैं किसी धर्म और किसी विश्वास और किसी संस्कृति के प्रति आस्तिक हूं, इसका मतलब ये नहीं कि मैं किसी का विरोधी हूं। सच है, इरादे हमारे विध्वंसक नहीं है और अकारण युद्ध के हम भी प्रशंसक नहीं है। अहिंसा के पुजारी हैं हम, लेकिन सुन ले दुनिया, अहिंसक हैं हम, नपुंसक नहीं है।
आपको भी वो समय याद होगा जब जय श्री राम का नारा जब कोई बोलता था तो उसे सांप्रदायिक माना जाता था।
जी। और इस हाँ,
और वहां से लेकर हम आज यहां तक आए हैं।
अपने धर्म पर आस्था रखना, उस पर गौरव करना सांप्रदायिक कैसे हो सकता है, मुझे बताएं सुधीर। अगर जय श्री राम का नारा लगाना सांप्रदायिक है तो फिर मेरे नाम के पीछे मेरी गोत्र लगाना भी सांप्रदायिक हो गया। फिर आप Sudhir Chaudhary ना कि सिर्फ सुधीर रहे, मैं shailesh lodha हो गया ना कि सिर्फ शैलेश रहूं। ये तो देखिए, नकारात्मक लोग तो किसी में भी ढूंढ लेंगे ना। सांप्रदायिक होने का अर्थ मेरे धर्म पर गौरव करना, मेरी आस्थाओं पर गौरव करना। मैं मां सरस्वती का पूजक हूं, बाला सती माता का पूजक हूं, और मैं खुल के कहता हूं, रोज कहता हूं, उनकी पूजा किए बिना घर से बाहर नहीं निकलता। ये मेरा आस्था का विषय है। और जब मैं किसी धर्म और किसी विश्वास और किसी संस्कृति के प्रति आस्तिक हूं, इसका मतलब ये नहीं कि मैं किसी का विरोधी हूं, इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपसे नफरत करता हूं। मेरा धर्म किसी से नफरत करना सिखाता ही नहीं है। मेरी परंपरा किसी से नफरत करना नहीं सिखाती। मेरी परंपरा सौहार्द सिखाती है, मेरी परंपरा सहिष्णुता, सहिष्णुता सिखाती है, मेरी परंपरा प्रेम सिखाती है। ये भारत की सनातनी परंपरा है। पांच हजार साल में भारत ने किसी पर हमले नहीं किए। मेरी परंपरा ने हमले करना नहीं सिखाया। जब भी हमले हुए, हम पर हमले हुए, लेकिन उसके बाद आज देश उठ खड़ा हुआ और देश ने अपनी भाषा में बात करना शुरू कर दिया। तब मैंने कहीं चार पंक्तियां लिखी थी, मैंने कहा था एक सौ चालीस करोड़ लोगों का देश, इसकी भाषा ये होनी चाहिए। तब मैंने कहा था कि सच है, इरादे हमारे विध्वंसक नहीं है और अकारण युद्ध के हम भी प्रशंसक नहीं है। अहिंसा के पुजारी हैं हम, लेकिन सुन ले दुनिया, अहिंसक हैं हम, नपुंसक नहीं है।
वाह, कौन सी कविता अब आप अगली सुनना चाहते हैं शैलेश जी से? नहीं तो बाद में शिकायत मत कीजिएगा कि शैलेश जी यहाँ आए और आपने कोई अच्छी कविता नहीं सुनवाई।
अरे कविता आज रहने नहीं, कविता के लिए मैं फिर कभी आऊंगा। आज तो बातचीत कर ले सुधीर, आपसे बातचीत कर, आपसे मिलना ही कितना मुश्किल है,
<laughs>
और आज इतनी बातचीत हो रही है तो इस क्षण पे बातचीत कर लेते हैं।
नहीं नहीं शैलेश जी, आपसे इतने वर्षों के बाद मुलाकात जो हो रही है, फोन पर तो बात होती रहती है, लेकिन आज आपसे, आप जो जब आप बात करते हैं, जब आप कविता कहते हैं, तो उसका जो रस जो बहता है उसका एक अलग ही एक, एक आनंद है उसे सुनने का।
जी, फोन पे बात होती रही जी।
और मेरा कई बार मन करता है मैं आपसे पूछूं ही नहीं, बस आप बोलते जाएं, बस आप बोलते जाइए।
<laughs> नहीं सुधीर, ये एक अच्छे पत्रकार की निशानी होती है कि वो चाहता है कि जो भी व्यक्ति आए वो जनता को ज्यादा से ज्यादा सुनाए। लेकिन आप चूंकि खुद प्रखर है, अगर आप, मैं तो बोलता रहूंगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब बातचीत की जाती है तो उसमें से कई चीजें निकल के आती है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं।